नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहुंची Ranchi, राज्यपाल और सीएम ने किया स्वागत। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अपने तीन दिवसीय दौरे में Ranchi पहुंची हैं। देवघर एयरपोर्ट से एयरफोर्स के विशेष विमान से राष्ट्रपति दोपहर 12 बजे Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंची। Ranchi एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राष्ट्रपति का स्वागत किया। इस दौरान मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, सीएम की प्रधान सचिव वंदना डाडेल, डीजीपी अजय कुमार सिंह, सांसद संजय सेठ समेत कई नेता और अधिकारी एयरपोर्ट पर मौजूद रहे। वहीं राष्ट्रपति एयरपोर्ट से निकलकर बिरसा चौक पहुंची। वहां भगवान बिरसा मुंडा के प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इसके बाद वे अल्बर्ट एक्का चौक में पहुंचकर शहीद अल्बर्ट एक्का की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। फिर राजभवन पहुंच गई। बता दें, राज्यपाल के दौरे को लेकर Ranchi में तीन हजार पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। एयरपोर्ट से राजभवन तक कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई है। चप्पे चप्पे पर पुलिस के जवान मौजूद हैं। ऊंची इमारतों से पुलिस के जवान सड़कों पर नजर रखे हुए हैं। राष्ट्रपति ने देवघर बाबा मंदिर में की पूजा अर्चना। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का आज 24 मई को देवों की नगरी देवघर में आगमन हुआ। इस दौरान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, कानून एवं न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल, माननीय मंत्री कृषि पशुपालन सहकारिता विभाग बादल पत्रलेख, माननीय गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे, अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह, पुलिस उप महानिरीक्षक संथाल परगना सुदर्शन प्रसाद मंडल, उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी मंजूनाथ भयंत्री, पुलिस अधीक्षक सुभाष चंद्र जाट के द्वारा पुष्प गुच्छा देकर उनका स्वागत किया गया। बता दें कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सुबह नौ बजे के करीब देवघर एयरपोर्ट पहुंची। एयरपोर्ट पहुंचने के बाद राज्यपाल मंत्रियों ने भव्य स्वागत किया। बता दें, Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पुष्प गुच्छा देकर उनका स्वागत किया गया। बता दें कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू देवघर आने वाली चौथी राष्ट्रपति हैं। Jharkhand हाई कोर्ट का नया भवन राष्ट्रपति आज करेंगे उद्घाटन। Jharkhand के लिए 24 मई का दिन बहुत ही बड़ा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू Ranchi में Jharkhand हाई कोर्ट की नई ग्रीन बिल्डिंग का उद्घाटन करने के लिए पहुंच चुकी हैं। यह हाई कोर्ट कई मायने में खास है। क्षेत्रफल के मामले में यह देश का सबसे बड़ा न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट से भी बड़ा है। बता दें, एक सौ पैंसठ एकड़ में फैले Jharkhand हाई कोर्ट की यह नई बिल्डिंग अड़सठ एकड़ में बनी है। इसमें parking, court room, advocate hall, registry building और दूसरे कक्ष बने हुए हैं। इस बिल्डिंग में 23 ग्रांड एयर कंडीशनर लगे हुए हैं। विशाल Jharkhand हाई कोर्ट भवन में 2000 वाहनों के लिए पार्किंग की सुविधा है। कैंपस में 4500 पौधे लगाए गए हैं ताकि कोर्ट परिसर पूरी तरह से हरा भरा दिखे। वहीं 2000 केवीए के सोलर पावर प्लांट से यह ग्रीन कैंपस रोशन होगा। हाई कोर्ट परिसर में post office, dispensary, railway booking counter भी है। वहीं तीन ब्लॉक में दो ब्लॉक न्यायिक काम के लिए है। सेकेंड फ्लोर पर बारह कोर्ट है।
Jharkhand में मौसम खराब, बारिश की प्रबल संभावना। Jharkhand में मौसम ने एक बार फिर अपना रुख बदल लिया है। मंगलवार दोपहर को Ranchi समेत कई जिलों में हल्की बारिश हुई है। वहीं बुधवार सुबह भी कई जिलों में बारिश देखने को मिली। राजधानी Ranchi में भी आज बारिश हुई है। मौसम विभाग की माने तो राजधानी में एक से दो दिनों तक मौसम का मिजाज ऐसा ही बना रहेगा। सुबह की बारिश के बाद Ranchi के लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। Ranchi समेत कई जिलों में आज आसमान में बादल छाए हुए हैं। इसी बीच कभी कभी धूप भी निकल रही है। ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि सूरज लुका छिपी का खेल खेल रहा है। बता दें, मौसम विभाग के ताज़ा अपडेट के मुताबिक Jharkhand के कई जिलों में आज भी बारिश होने की संभावना है। रिम्स हॉस्टल नंबर चार का सीलिंग गिरा, बाल बाल बचे। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स का हॉस्टल पूरी तरह से जर्जर हो चुका है। आज दिन भवन की सीलिंग झड़कर गिर रही है, जिससे रिम्स में पढ़ने वाले छात्र छात्राएं डर के साये में रहने को मजबूर हैं। इसी क्रम में बुधवार को एक बार फिर बड़ी अनहोनी होने से बच गई। अचानक छत की सीलिंग का बड़ा टुकड़ा भरभरा कर गिर गया और दो छात्र बाल बाल बच गए। बता दें, रिम्स के बॉयज हॉस्टल नंबर चार में बुधवार को एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। पुराने और जर्जर हो चुके रिम्स बॉयज हॉस्टल नंबर चार में बाथरूम के पास छत का बड़ा टुकड़ा टूटकर नीचे गिर गया। गनीमत यह रही कि उस वक्त पास में ही खड़े 2020 बैच के मेडिकल स्टूडेंट रिचित और अरुण कुमार बाल बाल बच गए। राष्ट्रपति ने परमवीर अल्बर्ट एक्का की प्रतिमा पर किया माल्यार्पण। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान लड़ाई के हीरो रहे लायंस नायक परमवीर चक्र विजेता अल्बर्ट एक्का की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। देवघर से Ranchi आने के बाद राष्ट्रपति सबसे पहले Ranchi के बिरसा चौक पहुंची, जहां उन्होंने आज़ादी के नायक रहे भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। उसके बाद राष्ट्रपति सीधे अल्बर्ट एक्का चौक पहुंची। राष्ट्रपति जब अल्बर्ट एक्का चौक पर पहुंची तो उनको देखने के लिए काफ़ी संख्या में भीड़ इकट्ठा थी, जिसके बाद राष्ट्रपति अचानक आम लोगों से मिलने के लिए भीड़ तक पहुंच गई। वहां उन्होंने कई लोगों का हाथ जोड़कर अभिवादन किया। इस दौरान स्थानीय लोगों ने भारत माता की जय के नारे भी लगाए गए। राष्ट्रपति को लेकर अल्बर्ट एक्का चौक को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया था। राजभवन से लेकर हाई कोर्ट तक पुलिस छावनी में तब्दील। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अपने तीन दिवसीय दौरे पर Jharkhand पहुंच चुकी हैं। बुधवार की शाम राष्ट्रपति Jharkhand हाई कोर्ट के नए भवन का उद्घाटन करेंगी। ऐसे में Ranchi एयरपोर्ट से लेकर Jharkhand हाई कोर्ट के नए भवन और राजभवन के आसपास के इलाकों को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। राजभवन, नए हाई कोर्ट भवन और एयरपोर्ट के आसपास के इलाकों में निगरानी के लिए सुरक्षा घेरे तैयार किए गए हैं। पूरी राजधानी में सघन चेकिंग अभियान भी चलाया जा रहा है। बता दें, बुधवार को राष्ट्रपति का सबसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम Jharkhand हाई कोर्ट के नए भवन का उद्घाटन है। ऐसे में हाई कोर्ट के चारों तरफ एक सुरक्षा का घेरा तैयार कर दिया गया है। हाई कोर्ट परिसर में मेटल डिटेक्टर और डीएमजी की जांच करे वाहनों को प्रवेश की इजाज़त मिल रही है। हाई कोर्ट परिसर के अंदर जाने वाले वाहनों की चेकिंग तो की ही जा रही है। अंदर जाने वाले वाहन जब दोबारा बाहर निकल रहे हैं तब भी उनकी चेकिंग की जा रही है।
विधानसभा की 24 समितियों का किया गया गठन। Jharkhand विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने वर्ष 2023-24 के लिए Jharkhand विधानसभा की समितियों का गठन कर दिया है। इस बाबत विधानसभा सचिवालय की ओर से अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। बता दें, कुल 24 समितियों का गठन किया गया है। तीन समितियां मसलन विशेषाधिकार समिति, नियम समिति और याचिका समिति के सभापति विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो होंगे। वहीं विधायक भूषण तिर्की को सामान्य प्रयोजन समिति का सभापति बनाया गया। वहीं भाजपा विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा को लोक लेखा समिति की जिम्मेदारी दी गई। प्रकलन समिति के सभापति निरल पूर्ति बनाए गए हैं। निर्दलीय विधायक सरजू राय को सरकारी उपक्रमों संबंधी समिति का सभापति बनाया गया है। दिनेश गोप ने उगले गहरे राज। पीएलएफआई के सुप्रीमो दिनेश गोप के पूरे नेटवर्क को ध्वस्त करने की तैयारी है। इसके लिए न सिर्फ एनआईए बल्कि पूरे Jharkhand पुलिस एक साथ काम कर रही है। बता दें, दिल्ली से गिरफ्तार पीएलएफआई सुप्रीमो से लगातार पूछताछ की जा रही है, जिसमें कई अहम जानकारियां मिली है, जिसके आधार पर एनआईए और पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है। बता दें, पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप के पूरे नेटवर्क का पर्दाफाश करने के लिए एनआईए लगातार दिनेश से ही जानकारियां जुटा रही है। रिमांड पर पूछताछ के दौरान दिनेश गोप से Ranchi, खूंटी से लेकर नेपाल तक के सहयोगियों और मददगारों के बारे में जानकारी मिली है। मंगलवार को दिनेश गोप से एनआईए के अलावे Ranchi, Khunti, Simdega police special branch और एसआईबी के अधिकारियों ने भी पूछताछ की है। ट्रॉफी टी शर्ट गड़बड़ी मामले में फंस सकते हैं कई अफसर। एंटी करप्शन ब्यूरो ने स्थापना दिवस के अवसर पर ट्रॉफी व टी शर्ट खरीद में हुई गड़बड़ी मामले में Ranchi के पूर्व डीसी मनोज कुमार सहित तीन लोगों के खिलाफ जांच की अनुमति सरकार से मांगी है। एसीबी ने जिनके खिलाफ जांच की अनुमति मांगी है उनमें रतन श्रीवास्तव और सौरभ कुमार का नाम भी शामिल है। बता दें, वर्ष 2016 में राज्य के स्थापना दिवस के अवसर पर सरकार ने प्रभात फेरी में शामिल होने वाले पाँच लाख बच्चों को टी शर्ट और ट्रॉफी देने का फैसला किया था। इसके तहत छः पॉइंट नौ सात करोड़ की लागत से सामान्य क्रय करने का निर्णय लिया गया। फैसले के तहत सरकार ने लुधियाना की कुड्डू फैब्रिक्स को सौ रुपये की दर से पाँच लाख टी शर्ट और जमशेदपुर की लल्ला इंटरप्राइजेज को ट्रॉफी आपूर्ति का काम दिया था। सरकार के इस फैसले के आलोक में इसे लागू किया गया। बाद में टी शर्ट और ट्रॉफी खरीद में गड़बड़ी का आरोप लगा। इसके बाद सरकार ने इस मामले में निगरानी जांच का आदेश दिया है। रामगढ़ की दिव्या ने बिना ट्यूशन किए बनी स्टेट टॉपर। गांधी स्मारक प्लस टू हाई स्कूल रामगढ़ की छात्रा दिव्या कुमारी ने jac board की बारहवीं साइंस की परीक्षा में चार सौ उनासी अंक हासिल कर स्टेट टॉपर बनी है। बता दें, दिव्या रामगढ़ शहर के विकास नगर की रहने वाली है। उसके पिता श्लोक बिहारी रामा निजी संस्थान में गार्ड का काम करते हैं। वहीं माता कुसुम देवी सिलाई कर परिवार के भरण पोषण में पति को सहयोग करती है। दिव्या ने यह सफलता घर का काम करते हुए अर्जित की है। इसके लिए उसने कोई ट्यूशन नहीं लिया। उसने अपनी सफलता का श्रेय माता पिता, स्कूल के प्राचार्य डॉक्टर संतोष कुमार, सभी शिक्षकों और शिक्षिका चंदा सिन्हा को दिया है। दिव्या ने बताया है कि वह आगे मेडिकल की पढ़ाई कर देश की सेवा करना चाहती है। दिव्या ने कहा, मेरे माता पिता काफ़ी गरीब हैं। आगे की पढ़ाई के लिए उन्होंने राज्य सरकार से अच्छी कोचिंग की व्यवस्था कराने की अपील की ताकि वह मेडिकल की पढ़ाई सुचारू रूप से कर सके। मंत्री हफीजुल हसन ने विपक्षियों पर साधा निशाना। Jharkhand सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण, निबंधन, पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं कार्य विभाग मंत्री हफीजुल हसन अंसारी ने बरकट्टा में विपक्षियों पर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि विपक्ष सरकार को बदनाम करने में लगी है। Jharkhand में अगले 25 वर्षों तक झामुमो गठबंधन की सरकार रहेगी। उन्होंने कहा है कि बाबूलाल मरांडी ने मुसलमानों को ठगने का काम किया है। मुसलमान समुदाय का वोट लेकर भाजपा के लिए काम करने लगे हैं। हफीजुल हसन ने कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए कहा है कि बरकट्टा क्षेत्र के चौमुखी विकास के लिए झामुमो को जिताए। उन्होंने कहा है कि पहले Jharkhand के हज यात्रियों को Ranchi से रवाना किया जाता था, लेकिन केंद्र सरकार की दोहरी नीति के कारण अब हज यात्रियों को कोलकाता से हवाई यात्रा करनी पड़ रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.